प्रदेश में स्वास्त सुविधाओं के बड़े बड़े दाबों का सच खोखला है क्योंकि हमने जमीन पर इसे देखा है हमने देखा है कि अधूरी सुविधाओं की पूरी हकीकत ही कड़वी है और इसे देख कर जहन में बस एक ही सवाल कौन दता है कि जब अस्पताल ही है बिमार तो मरीजों का कैसे होगा इलाज जी हां कुशी नगर का जिला अस्पताल बदहाली के दौर से गुजर रहा है अस्पताल में दवाओं के परियापत इस्टाक होने के बापजूद दवाएं बाहर से लिखी जाती है जिलास्पताल में सेबा देने वाले डॉक्टर आज भी बाहर से दबाएं धरले से लिख रहे हैं और इनको खरीदना मरीश के परिजनों की मजबूरी वन चुकी है जिलास्पताल में चल रही इस अंधेर गर्दी पर किसी अधिकारी की नजर ही नहीं पड़ती जिससे दलालों के साथ साथ प्राइबेट मेडिकल स्टोर वालों के हौसले बुलंद हैं जब हम जिलास्पताल के महिला वार्ड पहुंचे तो यहां की भी तस्वीर कुछ ऐसी ही थी ज्यादातर मरीजों के बिस्तर से चादरे गाइब मिली मरीज बिना चादरों के ही बिस्तर पर लेटे दिखे कैमरी को देखते ही स्टाप नर्स को अपनी ड्यूटी याद आई और चादर लेकर मरीजों के बिस्तर पर पहुंच गए और सबाल पूछने पर टाल मटोल करते हुए जवाब दिया अस्पिताल की बदहाली और बदेंतजामी का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि यहां पर सीटी स्कैन मशीन धूल फांक रही है बेहद जरूरी और लाखों की कीमत बाली सीटी स्कैन मशीन बंद कमरे में पांच सालों से धूल खा रही है अगर यह मशीन चलने लगे तो यहां पर आने वाले उन मरीजों को इसका फायदा मिलेगा जो बाहर जाकर अपनी जेव से प्राइबेट में सीटी स्कैन करवाते हैं जिला स्पताल में तीन साल पहले शुरू किया गया आईस्यू वार्ड भी बंद है CMS आईस्यू बंद होने की बात तो मानते हैं लेकिन डॉक्टरों की कमी और नर्सों की कमी होने की वज़े से इस वार्ड को बंद करने के अलाबा कोई और वज़े न होने का रोना भी रोते हैं कुशिनेगर की जिला स्पताल कि ये तसबीर इस बात पर हैरान करती है कि आखिर प्रदेश सरकार कि इन दावों के दम पर सरकारी अस्पतालों को पहले से बहतर साबित करती है अब देखना होगा कि अस्पताल की बीमार हालत का सरकार क्या इलाज करती है और यहां बंद पड़ी सुविधाओं की सुविधा मरीजों को कब तक मिलती है